दोस्तों ओप्पो अपना नया डिवाइस निकालने वाला है जो कि वो ऑलरेडी चाइना जैसी कंट्रीज़ में निकाल चुका है। इस डिवाइस का नाम ओप्पो A92s है और कहीं अगर मैं इसकी इमेज देखूँ तो इसकी इमेज एप्पल के iPhone 12 जो लॉन्च होने वाला है उसे काफ़ी हद तक मिलती जुलती है। मैं ऐसा कोई लिटिगेशन या फिर किसी तरीके का क्लेम नहीं रख रहा कि ओप्पो एप्पल को कॉपी कर रहा है, बट अक्सर हमेशा ऐसा देखा गया है कि ओप्पो या रियलमी या फिर चाइनीज़ मैन्युफैक्चरर्स के कई ऐसे डिवाइसेस रहे हैं जो कहीं ना कहीं टॉप नॉच कंपनीज़ को कुछ हद तक फॉलो करते हैं। ओप्पो का ईयरबड ही ले लो। तो मैं यहाँ पर बात करने जा रहा हूँ ओप्पो 92s के बारे में। दुनिया में 5G का चलन हो चुका है, चाइना जैसी कंट्रीज़ में 5G के डिवाइसेस लॉन्च होने लग गए हैं, वन प्लस भी 5G पर आ रहा है और हम पूरे बैंडविड्थ के साथ इंडिया में 5G कब यूज़ कर पाएँगे इसका हमें कुछ भी पता नहीं है। दिन अभी लॉकडाउन के चल रहे हैं, हम सब घर में बंद हैं और A92s Chinese market में 29 अप्रैल से बिकने वाला है एक प्राइस टैग पे जो कि है तकरीबन चौबीस हज़ार रुपए का। इस फोन के अंदर 18 वॉट फास्ट चार्जिंग होगी, दिखेगा कुछ ऐसा, नीचे तो बेजल है ही जिसे आप बोलते हो चिन, ऊपर का कैमरा स्पेसिफिकेशन नहीं पता, लेकिन क्योंकि ये ओप्पो है तो कैमरा स्पेसिफिकेशन ब्यूटी मोड के साथ तो आने ही वाला है। चार कैमरा ओप्पो यूज करने वाला है, एक डेप्थ सेंसिंग होगा यानी कि जो पैनोरामा, पैनोरामा नहीं, जो पोर्ट्रेट मोड अच्छे से दिखाएगा। दूसरा होगा 48 मेगापिक्सल का सोनी I M X five eight six five sensor जो कि लेटेस्ट तो नहीं है और आपको चौबीस हज़ार के फ़ोन में लेटेस्ट मिलने वाला भी नहीं, लेकिन फ़ोन अच्छा है, कैमरा भी अच्छा है, पिछली जनरेशन का है but still it is good. दूसरी बात की जाए तो बाकी सेंसर्स के बारे में एक मैक्रो लेंस मिल जाएगा और एक जूमिंग सेंसर मिल जाएगा। 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, 4000 वॉट की बैटरी के साथ ओप्पो अपना ये डिवाइस इंडिया में कब लेकर आएगा इसका अभी हमें कुछ भी पता नहीं है। जैसे ही लेकर आएगा मैं इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो, इतना बड़ा यूट्यूब चैनल अभी हुआ नहीं है ना इतने सब्सक्राइबर्स हैं कि मैं बना पाऊँ, बट प्लीज़ इसी के साथ चैनल को लाइक और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, मुझे अच्छा लगता है। ओप्पो के a32s की प्राइसेस के बारे के, के अलावा, इस सभी चीज़ों के अलावा मैं अगर आपको एक बात बताऊं तो आजकल जो अभी भी एक अच्छी बात होती है अच्छे फ़ोन्स में देखने के लिए वो है एक ऑडियो जैक। तो ओप्पो के इस फ़ोन में आपको ऑडियो जैक देखने को बेशक डेफिनेटली मिलेगा। 8 मेगापिक्सल का सेंसर भी है जो रियर में ही यूज़ होगा, या तो वो टेलीफोटो के लिए यूज़ होगा या फिर मैक्रो के लिए तो यूज़ हो नहीं सकता। इसके बाद 3.5 mm ऑडियो जैक के बाद एक जो मुझे जो सबसे अच्छी इसमें ये लगती है बात कि जैसे आप ब्लूटूथ एयर डिवाइसेस यूज़ कर रहे हो तो जैसे ही आपने दरवाज़ा बंद किया और दरवाज़ा के पिछले तरफ आपका फ़ोन है, अगले तरफ आप हो जो आपने कान में ईयरफोन्स लगा रखे हैं, तो ईयरफोन्स की क्वालिटी या फिर कई बार हवा की वजह से, विंड फ्लो की वजह से आपको इतना अच्छा म्यूज़िक आउटपुट नहीं मिल पाता है। तो ऐसी चीज़ें हेडफोन जैक की वजह से होने के बाद इस फोन के आर्किटेक्चर की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है।
नहीं होती।
डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है नहीं, फिंगरप्रिंट सेंसर है तो वो साइडवेज है। हाँ, फोन खुलता फेस इमेजिंग से भी है, यानी फेस को रिकॉग्नाइज करने के बाद भी फ़ोन खुलता है। बट इस फ़ोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर ना मिलके जैसा गैलेक्सी एस टेन ई में मिलता था साइडवेज वैसा मिलता है। तो वो मुझे टेक अच्छा लगा था और वो उसकी प्लेसमेंट भी अच्छी थी। वही चीज़ आपको इस फ़ोन में भी देखने को मिलेगी। और इसके साथ यहाँ पर बस फ़ोन में इतना ही है और कुछ नहीं है जो बताने लायक हो या बताने के लिए काफ़ी अलग हो। तो up till then boys and girls take care of yourself. मैं हूँ प्रांजल, आप देख रहे हो मेरा चैनल techy Gusty. अपना ख्याल रखना।